शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। एंटी करप्शन ब्यूरो acb ने खापरखेड़ा थाने के दो पुलिस कर्मचारियों को रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया है। यह कार्रवाई मंगलवार की दोपहर की गई है। आरोपियों में सुरेंद्र ठाकरे और अमोल काले का समावेश है। कोराड़ी निवासी शिकायतकर्ता अमित सरोदे का मटेरियल सप्लाई का व्यवसाय है। विगत पाँच जून को खापरखेड़ा थाने में पुलिसकर्मी सुरेंद्र ठाकरे ने अपने सहकर्मी के साथ दहगांव में अवैध तरीके से रेत लाद कर ले जाते हुए सरोदे का ट्रक पकड़ा था। मामला रफा दफा करने के लिए सरोदे ने साठ हजार रुपए दिए। रेत परिवहन करने में किसी तरह की परेशानी ना हो, इसलिए अमित सरोदे ने सुरेंद्र ठाकरे से संपर्क किया। वह खापरखेड़ा थाने के डीबी स्क्वाड में है। सुरेंद्र ने प्रत्येक गाड़ी की एंट्री के लिए हर महीने पाँच हजार रुपए की मांग की। सरोदे ने इसकी शिकायत acb nagpur कार्यालय में की। पीआई योगिता साफले ने टीम के साथ दबिश दी और उस समय वे कामयाब नहीं हो पाई, लेकिन मंगलवार को पुनः जाल बिछाकर सरोदे को पाँच हजार रुपए लेकर सुरेंद्र ठाकरे के पास पहुंचने सरोदे पाँच हजार रुपए लेकर सुरेंद्र ठाकरे के पास पहुंचे, लेकिन उसने रुपए थाने की यातायात शाखा में कार्यरत अमोल काले को देने को कहा। रुपए लेते ही acb ने काले को धर दबोचा।